Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो भाई आ गई मेरे पास HK9 Ultra 2 Smartwatch, जो कि एप्पल वॉच ultra 2 का क्लोन होने वाला है। तो आज इसको अनबॉक्स करेंगे और देखेंगे क्या क्या फीचर्स मिलते हैं और क्या आप लोगों को परचेस करना चाहिए या नहीं। तो यहाँ पर इस तरह का बॉक्स मिल जाता है और बॉक्स की क्वालिटी बहुत ही तगड़ी है, इस तरह की आवाज़ आती है और काफ़ी सारे फीचर्स को हाईलाइट किया गया है, जैसे कि चैट जीपीटी हो गया, उसके बाद application market, AI watch face, काफ़ी सारे फीचर्स मिलने वाले हैं इसमें। और यहाँ पर क्यूआर कोड दिया गया है जिसको स्कैन करके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको पुस्तक मिल जाती है जो कि कोई पढ़ता नहीं है। उसके बाद यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग डॉक मिल जाता है जिस पर रखकर वॉच को चार्ज कर सकते हैं। और इसमें आपको दो स्ट्रैप मिल जाते हैं, एक तो है इस तरह का सिलिकॉन स्ट्रैप और दूसरा इस तरह का फैब्रिक स्ट्रैप मिल जाता है। और दोनों की क्वालिटी बहुत ही मस्त है, प्रीमियम है। बाकी ये रही अपनी वॉच। तो चलिए इसको अनरैप करते हैं। और भाई ये आवाज़ बहुत ही मस्त लगती है। बाकी देख सकते हैं भाई बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा तगड़ी है और पूरा केस आपको मेटल का मिल जाता है और इसमें आपको रियल स्ट्रैप लॉक मिल जाता है। और यहाँ पर फंक्शनल क्राउन दिया गया है, उसके नीचे माइक्रोफोन और उसके नीचे बटन मिल जाती है। और सेंसर की बात करें तो यहाँ पर प्लास्टिक लगी हुई है, इसको निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर सेंसर दिया गया है, बट ये रियल या फेक वो तो आगे पता चलेगा। उसके बाद यहाँ पर स्पीकर वेंट है और एक्शन बटन मिल जाती है। अब इसको ऑन करते हैं तो यहाँ पर ऊपर वाली बटन को प्रेस करके होल्ड करना है। तो welcome लिखा हुआ आ गया है और वॉच ऑन हो गई है। बाकी भाई डिस्प्ले क्वालिटी तो बहुत ही शानदार लग रही है और इसमें आपको रियल एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाली है। अब इसमें स्ट्रैप लगाते हैं और देखते हैं कि फिटिंग किस तरह से मिलती है। तो बस इस तरह से इसको पुल करना है और देख सकते हैं फिटिंग काफ़ी बढ़िया है और ये हिलता नहीं है। अब इसको फ़ोन से पेयर करते हैं और इसमें वेयर फिट प्रो ऐप का सपोर्ट दिया गया है और पेयर करना काफ़ी ईजी है, बस ऐप को ओपन करना है, उसके बाद जाना है ऐड डिवाइस पे और यहाँ पर वॉच आ गई है, इस पर कनेक्ट पे टैप कर देना है, इसको ओके कर देना है और देख सकते हैं वॉच फ़ोन से पेयर हो गई है। बाकी इसमें सिंगल चिप कनेक्टिविटी का फीचर दिया गया है, तो बस ऐप में पेयर करना है और कॉलिंग फीचर एक्टिवेट हो जाएगा, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। तो चलो अब मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलता हूँ कि वॉच कैसी है और क्या आप लोगों को परचेस करना चाहिए या नहीं।
One week later.
तो भाई इसको यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट एक हफ्ते हो चुके हैं और वॉच कैसी है सब कुछ आप लोगों को बताता हूँ। वैसे एक बात तो माननी पड़ेगी कि इस तरह की जो वॉचेस हैं वो पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुकी है। और मैं इसको यूज़ कर रहा था तो कुछ लोगों को लगा कि ये ओरिजिनल वॉच है, because यहाँ पर आपको जो डिज़ाइन मिलती है हूबहू एप्पल वॉच ultra 2 की कॉपी है और दूर से कोई भी देखेगा तो पहचान नहीं पाएगा कि ओरिजिनल है या फिर फेक वॉच है। इतनी ज़्यादा आपको डिटेलिंग मिल जाती है इसमें। बाकी इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है, क्योंकि यहाँ पर जो पूरा केस है वो मेटल का दिया गया है और लुक वाइज वॉच प्रीमियम लगती है। और इसके बॉक्स में आपको दो स्ट्रैप मिल जाते हैं, एक तो है सिलिकॉन स्ट्रैप, दूसरा है इस तरह का स्ट्रैप और दोनों की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। बाकी रिप्लेसेबल स्ट्रैप है तो आप चेंज कर सकते हैं और आप लोगों को पता है कि मार्केट में काफ़ी अच्छे अच्छे स्ट्रैप्स मिल जाते हैं, जो कि इजीली इसमें फिट हो जाएंगे। इसमें फंक्शनल क्राउन बटन मिल जाती है जो कि काफ़ी स्मूथली वर्क करती है और ज़रा भी आवाज़ नहीं आती है और काफ़ी बढ़िया आपको हैप्टिक फीडबैक मिल जाता है। तो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है इसमें। और इसमें I P sixty seven की रेटिंग मिलती है, तो इसको पानी में यूज़ कर सकते हैं, बट करना नहीं है, वरना वॉच ख़राब हो सकती है और वॉच ख़राब हो जाएगी तो फिर रिपेयर नहीं होगी और इसमें कोई भी वारंटी नहीं मिलती है, तो इस बात का ध्यान रखें। यहाँ पर मैं एक ज़रूरी बात आप लोगों से कहना चाहता हूँ और आप लोगों से एक मशवरा चाहिए कि क्या मुझे इस तरह की क्लोन वॉचेस का Review करना चाहिए या नहीं, क्योंकि बहुत सारे भाइयों के कमेंट्स आते रहते हैं कि भाई इस तरह की वॉचेस का Review मत करो क्योंकि ये चाइनीज़ वॉच है और जल्दी से ख़राब हो जाती है और इसमें कोई भी वारंटी नहीं मिलती है। क्योंकि बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो कि पैसे इकट्ठे करते हैं और इस तरह की वॉचेस को परचेस करते हैं और फिर वॉच ख़राब हो जाती है और उनके पैसे वेस्ट हो जाते हैं। तो भाई बात तो सही है, बट आप लोगों की ही रिक्वेस्ट आती है कि भाई इस वॉच का Review करो, इस वॉच का Review करो, और इसलिए मैं इस तरह की वॉचेस को परचेस करता हूँ और आप लोगों के लिए एक ऑनेस्ट Review लेकर आता हूँ। और आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को इस तरह की क्लोन वॉचेस का आगे Review देखना है या नहीं। बाकी आप लोगों की जो मर्जी रहेगी मैं उसी पे अमल करूँगा। बात करें इस वॉच के डिस्प्ले की, जो कि भाई बिल्कुल शानदार है और इसमें 2.02 इंचेस की शानदार क्वालिटी की एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, जिसमें 410 इंटू फाइव ज़ीरो टू पिक्सल्स का रेजोल्यूशन दिया गया है। तो डिस्प्ले बिल्कुल क्रिस्प है, शार्प है और काफ़ी तगड़ी ब्राइट है। और मैंने इसको आउटडोर में यूज़ किया और वहाँ पर भी डिस्प्ले अच्छे से विजिबल थी और काफ़ी ब्राइट थी। और इसकी डिस्प्ले में 60Hz का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो डिस्प्ले काफ़ी स्मूथली वर्क करती है और जो एनिमेशन आते हैं वो काफ़ी स्मूथली दिखाई देते हैं, जो कि मस्त लगते हैं। बाकी बेजल भी काफ़ी कम मिलते हैं और आपको चारों ओर एक जैसे बेजल मिलते हैं। बाकी ये एमोलेड डिस्प्ले, तो इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर भी दिया गया है और इसमें दो तरह के वॉच फेस मिल जाते हैं एओडी के, एक तो है एनालॉग, दूसरा है डिजिटल। इसका रेस्ट वर्क भी काफ़ी फास्ट और रिस्पॉन्सिव है, तो जैसे हैंड को ट्विस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी और वापस लेकर जाएंगे डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी। और एओडी के साथ भी ये वर्क करता है, जो कि भाई काफ़ी सही रहता है। और वॉच फेस की बात करें तो इसमें बिल्ट इन 9 वॉच फेसेस का सपोर्ट दिया गया है और काफ़ी अच्छे अच्छे वॉच फेस मिल जाते हैं। और इसमें आपको ultra 2 के नए नए वॉच फेस दिए गए हैं जो कि मस्त लगते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप अपना फोटो लगा सकते हैं और क्वालिटी बिल्कुल कड़क आती है। ऐप की बात करें तो वहाँ पर आपको ढेर सारे वॉचेस मिल जाते हैं, बट उसमें से काफ़ी सारे वॉचेस पेड मिलते हैं, जो कि आप लोगों को बिल्कुल भी परचेस नहीं करना है और इसमें रिस्क हो सकता है। और इसके साथ ही इसमें आपको 5 प्रकार की मेन्यू स्टाइल मिल जाती है। पहली है इस तरह की लिस्ट व्यू, और देख सकते हैं बैकग्राउंड में यहाँ पर आपको इस तरह का एनिमेशन मिलता है जो कि बहुत ही खूबसूरत लगता है। उसके बाद दूसरी है 9 ग्रिड स्टाइल और तीसरी है रोटेटिंग मेन्यू, और यहाँ पर भी बैकग्राउंड में आपको इस तरह का एनिमेशन मिलता है। उसके बाद चौथी है इस तरह की हनीकॉम स्टाइल जो कि बिल्कुल ब्रांड न्यू है। उसके बाद पांचवी है ओल्ड हनीकॉम स्टाइल। अब बात करते हैं इस वॉच के फीचर्स की, तो चलते हैं इसके मेन्यू में। तो सबसे पहले यहाँ पर ऐप मार्केट, जहाँ पर आप गेम को डाउनलोड कर सकते हैं और अनइंस्टॉल कर सकते हैं, और इसके लिए आपको ऐप में जाना पड़ेगा।
उसके बाद ए आई वॉचेस हो गया, लोकल म्यूजिक, जहाँ पर आप म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं और इसमें आपको स्टोरेज भी मिल जाती है, तो यहाँ पर आप सॉन्ग को स्टोर भी कर सकते हैं, लेकिन लोकल म्यूजिक इसमें स्टोर नहीं होती है और ये एक इशू है इसमें। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर वॉइस मेमो, जहाँ से वॉइस रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद चैट जीपीटी हो गया, smart memo, heart rate, blood pressure, blood oxygen और स्पोर्ट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको हंड्रेड स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं, तो यहाँ पर कोई भी कमी नहीं है इसमें। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर sleep tracking, pressure, activity record. उसके बाद फ़ोन में जाएंगे तो यहाँ पर रिसेंट कॉल हो गया, एड्रेस बुक, जहाँ पर आप हंड्रेड कॉन्टैक्ट्स को सिंक कर सकते हैं। उसके बाद डायल पैड दिया गया है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर वेदर फोरकास्ट, जहाँ पर आपको लगभग छः दिन का वेदर शो हो जाता है और काफ़ी अच्छे से डिटेल में जानकारी मिल जाती है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको अलार्म हो गया और वहाँ से अलार्म को ऑन ऑफ कर सकते हैं और कस्टमाइज़ कर सकते हैं और ये काफ़ी सही रहता है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर ब्रीथ मोड, जहाँ से ब्रीथिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं और आप इसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। बाकी एक दिक्कत है, जब बैक जाते हैं तो देख सकते हैं मेन्यू दोबारा से स्टार्ट हो जाती है, जो कि भाई बहुत ही इरिटेट करती है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर मेट हो गया, रिमोट कैमरा, फाइंड फ़ोन और मैसेज की बात करें तो इसमें इंग्लिश का सपोर्ट मिलता है बट हिंदी का सपोर्ट नहीं मिलता है। उसके बाद कैलेंडर का सपोर्ट दिया गया है और इसमें आपको पूरे महीने का कैलेंडर शो हो जाता है, जो कि सही लगता है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको सेटिंग मिल जाती है। उसके बाद गेम्स, जहाँ पर आपको दो तरह के गेम दिए गए हैं, एक तो है रोल the dice और दूसरा है बी फ्लाई। तो गेम खेलकर आप टाइम पास कर सकते हैं इसमें। उसके बाद यहाँ पर टाइमर्स हो गया और कैलकुलेटर का सपोर्ट दिया गया है और इस वॉच का टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, तो आराम से आप गुणा गणित कर सकते हैं इसमें। बाकी उसके बाद यहाँ पर आपको ड्रेन का फीचर दिया गया है और अगर वॉच में पानी चला गया है तो इसकी मदद से पानी निकाल सकते हैं। उसके बाद स्टॉप वॉच हो गया, सायरन का फीचर दिया गया है और, और इसको ऑन करते हैं तो इस तरह की आवाज़ आती है, जो कि फ़न के लिए सही है, बाकी यूज़फुल नहीं है। उसके बाद यहाँ पर वॉइस असिस्टेंट मिल जाता है जो कि अच्छे से वर्क करता है। उसके बाद रिमोट कंट्रोल हो गया और इसमें कंपास का फीचर भी दिया गया है जो कि बिल्कुल रियल फीचर है और ये काफ़ी हद तक एक्यूरेट है। उसके बाद बिजनेस कार्ड होल्डर हो गया, wallet, blood sugar, me and T A, respiratory rate हो गया और यहाँ पर एक गेम दिया गया है और जो आप गेम डाउनलोड करेंगे वो यहाँ पर शो होगा। तो इस तरह के फीचर्स मिल जाते हैं इसमें। बाकी चलते हैं सेटिंग में, तो यहाँ पर सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन हो गया, उसके बाद notify, universal, do not disturb हो गया। उसके बाद डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में जाएंगे तो यहाँ पर आपको रेस्ट वेक, उसके बाद कवर स्क्रीन ऑफ, ये सब आप सेट कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर साउंड एंड टच हो गया, जेस्चर कंट्रोल और इसमें पासवर्ड लगाकर वॉच को लॉक करने का फीचर भी दिया गया है। बाकी की डेफिनेशन में जाएंगे तो यहाँ पर आप की को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद battery, time setting, sleep, sport, heart rate, bed side clock, menu theme, smart island का फीचर भी दिया गया है इसमें, तो अगर आप चाहें तो इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आईफोन की तरह स्मार्ट आइलैंड मिल जाएगा इसमें और अगर आप म्यूजिक प्ले करेंगे तो वहाँ पर आपको बार भी दिखाई देगा जो कि मस्त लगता है। उसके बाद सेकेंडरी स्क्रीन सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ से स्प्लिट स्क्रीन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर हेल्थ रिमाइंडर हो गया, power saving mode, help guide, तो ये सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो भाई देखा जाए तो यहाँ पर आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं, बट इसमें जो हेल्थ वाले फीचर्स हैं जैसे कि हार्ट रेट, ब्लड प्रेशर, वो सब आपको फेक मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो सेंसर दिया गया है वो उतना रिलायबल नहीं है और एक तरह से फेक सेंसर मिलता है इसमें।
बाकी हाँ, इसका पेडोमीटर वर्क करता है और अगर आप हंड्रेड स्टेप्स लेते हैं तो ये नाइन्टी फाइव, नाइन्टी सिक्स काउंट कर लेती है। तो पेडोमीटर काफ़ी हद तक एक्यूरेट है इसका। और कॉलिंग वॉच है तो इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन और स्पीकर मिल जाता है और दोनों बढ़िया क्वालिटी का है, तो आराम से आप इससे बात कर सकते हैं। और कॉल आने पर आप कॉल को कट कर सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। और इसमें कॉल स्विच का फीचर भी दिया गया है जो कि अच्छी बात है। बाकी स्पीकर की आवाज़ मैं आप लोगों को सुना देता हूँ।
Welcome to Jio. आपके नंबर पर जियो ट्रू 5G सेवाएं सक्रिय है। सर्वोत्तम सेवाओं का अनुभव लेने के लिए सुनिश्चित करें।
तो स्पीकर काफ़ी बढ़िया मिल जाता है इसमें। और नोटिफिकेशन की बात करें तो इसमें इंग्लिश का सपोर्ट मिलता है बट हिंदी का सपोर्ट नहीं मिलता है, तो हिंदी के मैसेज नहीं पढ़ पाएंगे इसमें। और बात करें इस वॉच के यूआई की तो भाई यूआई बहुत ही स्मूथ है और ज़रा भी लैग देखने को नहीं मिलता है। बाकी इसमें आपको नया वॉच ओएस टेन जैसा यूआई मिल जाता है। जैसे कि ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ से नोटिफिकेशन देख पाएंगे और नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर विजेट्स मिल जाते हैं, जैसे कि वेदर हो गया, उसके बाद एक्टिविटी, स्लीप ट्रैकिंग, अलार्म, ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद लेफ्ट से स्वाइप करने पर स्प्लिट स्क्रीन का फीचर दिया गया है जिसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। और राइट से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। बाकी क्राउन को रोटेट करेंगे तो यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं आता है और प्रेस करके होल्ड करेंगे फिर क्राउन को रोटेट करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद क्राउन को प्रेस करेंगे तो मेन्यू में चले जाएंगे और देख सकते हैं यहाँ पर आपको जीरो लैग मिलता है, बिल्कुल स्मूथ एक्सपीरियंस मिलने वाला है इसमें। बाकी नीचे वाले बटन को प्रेस करेंगे तो सिंगल प्रेस पर आपको कंट्रोल सेंटर मिल जाएगा और दो बार प्रेस करेंगे तो यहाँ पर डायलर ओपन हो जाता है और आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और एक्शन बटन की बात करें तो एक बार प्रेस करेंगे तो स्पोर्ट्स मोड में चले जाएंगे, बाकी दो बार प्रेस करेंगे तो यहाँ पर एक्टिविटी रिंग ओपन हो जाती है और आप इसको भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो इस तरह का यूआई मिल जाता है जो कि काफ़ी बढ़िया है। अब लास्ट बात इसके बैटरी पे, जो कि भाई बहुत ही अमेजिंग है और इसमें आपको आराम से तीन से चार दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा कॉलिंग फीचर के साथ। और अगर आप एओडी को ऑन रखते हैं तो वहाँ पर आपको दो दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। तो बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है इसका। और इसमें वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है तो इसको चार्ज होने में लगभग दो घंटे लगते हैं। अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं। तो भाई इसका प्राइस है तीन हज़ार निन्यानवे रुपये, मतलब इकतीस सौ रुपये। और प्राइस के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले मिलती है बिल्कुल शानदार मिलती है। उसके बाद बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं। बट ये वॉच फिटनेस वॉच नहीं है और जिन लोगों को फिटनेस के लिए वॉच लेना है वो लोग इससे दूर रहें। बाकी जिनको फैशन के लिए वॉच लेना है तो वो लोग इसको परचेस कर सकते हैं। रही बात कमी की तो इसमें एक बहुत बड़ी कमी है। बाद मेन्यू में जाकर किसी ऐप को ओपन करते हैं और बैक जाते हैं तो मेन्यू दोबारा से स्टार्ट हो जाती है, जो कि बहुत ही इरिटेट करती है। बाकी ओवरऑल काफ़ी अच्छी वॉच है और अगर आप लोगों को लेना है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ले सकते हैं। बाकी आप लोग बताइए आप लोगों को वॉच कैसी लगी और मिलते हैं अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखें, बाय।